हलवाई स्टाइल Laddu और Peda बनाने का सीक्रेट है बूरा, यानी कि बूरा चीनी। वैसे तो ये बाज़ार में बहुत आसानी से मिल जाती है, लेकिन इसे घर पर बनाना भी बहुत आसान है। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम एक नॉन स्टिक पैन में लेंगे आधा कप चीनी और तीन टेबलस्पून पानी। इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब आप फ्लेम को धीमी आंच पर रखें और इसे चलाते रहें। चीनी मेल्ट हो जाए उसके बाद आप फ्लेम की आंच बढ़ा दें, यानी कि इसे अब आप हाई फ्लेम पर रखें और इसे में एक उबाल आने दें। जैसे ही इसमें एक उबाल आ जाए उसके बाद आप इसमें डालें आधा टीस्पून घी और इसे अच्छे से मिक्स करते रहें और साथ ही में इस स्टेज पर आप फ्लेम को जो है वो रिड्यूस करके मीडियम कर दीजिए। अब पूरी प्रोसेस के दौरान आप फ्लेम को जो है वो लो से मीडियम पर एडजस्ट करते रहें और इसे कंटिन्यूअसली चलाते रहें। इसे आपको करीबन पाँच से छः मिनटों तक चलाते रहना है। धीरे-धीरे आप नोटिस करेंगे कि शुगर सिरप की जो कंसिस्टेंसी है वो थिक हो रही है और उसका जो कलर है वो सफ़ेद हो रहा है। इसे आपको लगातार चलाते रहना है और अब आप देख सकते हैं कि इस तरीके से ये मिक्सचर वाइट हो गया है। जैसे ही ये इस तरीके का हो जाए उसके बाद आपको फ्लेम को बंद कर देना है, लेकिन इसको आपको कंटिन्यूअसली बंद फ्लेम पर चलाते रहना है। धीरे-धीरे जैसे ही आप चलाते जाएंगे तो चीनी जो है वो क्रिस्टलाइज होती जाएगी और एकदम ड्राई हो जाएगी। सो आप देख सकते हैं कि चीनी जो है वो एकदम से क्रिस्टलाइज हो गई है, ये ड्राई मिक्सचर रेडी हो गया है और इसे आपको इसी तरीके से चलाते रहना है। और अब हमें इस मिक्सचर को एकदम ठंडा कर लेना है। मैं इस समय जो प्रोसेस आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो बहुत आसान है, क्योंकि अगर बीच में कोई लम्स भी आते हैं तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बूरा को बन जाने के बाद और एकदम ठंडा हो जाने के बाद मैं इसे मिक्सर जार में ग्राइंड करने वाली हूँ। सो अब हम इसे मिक्सर जार में ग्राइंड करके एक फाइनली पाउडर्ड बूरा बनाकर रेडी कर लेंगे। अगर आप इसे ग्राइंड नहीं करते हैं तो इसको चलाते समय आपको बहुत ज़्यादा अलर्ट रहना पड़ता है और कंटिन्यूअसली जो भी लम्स बनते हैं उसको आपको ब्रेक करते रहना पड़ता है। लेकिन ये एक बहुत ज़्यादा सीक्रेट टिप है कि अगर आप इसको मिक्सी में एक बार चला लेंगे इस तरीके से तो आपको एक इवन और फाइनली पाउडर्ड बूरा शक्कर बनकर रेडी हो जाएगी। सो आप देख सकते हैं इसके जो ग्रैन्यूल्स है वो इस तरीके से दानेदार होने चाहिए और हमारी बूरा चीनी बनकर रेडी है। बूरा को आप स्टोर कर सकते हैं एक एयर टाइट कंटेनर में। इसे आपको फ्रिज में स्टोर करना है और ये करीबन दो हफ्तों तक फ्रेश रहती है। कंटिन्यूसली इस पूरे प्रोसेस के दौरान आपको इसको लगातार चलाते रहना है। हो सके तो आप नॉनस्टिक पैन का ही इस्तेमाल करें और अगर बीच-बीच में आपको लग रहा है कि फ्लेम बहुत ज़्यादा हो रही है तो आप उसको बंद करके भी चला सकते हैं और अगेन दोबारा से आप उसे स्विच ऑन करके प्रोसेस को कंटिन्यू कर सकते हैं।
इसका जो टाइमिंग है वो वेरी करेगा आप कितनी क्वांटिटी का बूरा बना रहे हैं। सो इस समय मैंने आधा कप चीनी का इस्तेमाल करके मैं बूरा बना रही हूँ। सो उस हिसाब से करीबन मुझे पाँच से छः मिनट लगे हैं मेरी शुगर को क्रिस्टलाइज होने में। लेकिन अगर आप थोड़ी सी ज़्यादा मात्रा में बना रहे हैं तो इसके लिए ज़्यादा टाइम लग सकता है।